हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटू चैनल मैं पूनम आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस नई वीडियो में और नई रेसिपी बिल्कुली योनिक और नास्ता बनने वाला है तो इसके लिए मैंने लिए मटर एक कप आप अपनी फैमिली के कोडिंग मटर कम जा इसे चार मिनट तक जब तक कि इसका अच्छे से कलर ना निकल जाए कुछ इस तरीके से उबलने ना लग जाए तब तक हमें इसे वोईड करना है बिल्कुल बढ़िया से तो यह हमारी पालक और मटर बिल्कुल बढ़िया से वोईड हो चुके जैसा कि आप लोगों को पता यह सर्दियो का सीजा ने तो मटर बहुती इसली मिल जाती है तो यह तो हो गई मटर और पालक की बात अब हम रैडि करते हैं इसके अंदर डाले वाला श्टपिंग तो इसके लिए मैंने लिए हैं चार आलू बॉइल्ड किये हुए चार आलू जो है मैंने बॉइल करे पाउडर हराधनिया बारिक कट किया और इसका पेश्ट बनाओंगी बिल्कुल बढ़िया से यह हमने बना लिया आप चाहे तो इसमें पनीर वगेरा भी एड़ कर सकते हो आपकी इच्छा है और यह हमने जो मटर पालक वोईल्ड की थी वह है तो इसको डालेंगे हम बारिक प कर सकते हो जरूरी नहीं मैंने इतनी सारी लाल मिर्च डाली तो आप भी डाल दो एक कटोरी भर के गेहूं का आटा उसमें डालेंगे जो हमने पेश्ट बनाया है ताकि आटा हमारा बिल्कुली ग्रीन बने जैसे हम नॉर्मली डो आटे का लगाते हैं वैसी लगाना है कुछ कट लगाना है चार कट लगाने अलग तो आप लोग सोच रहोगे यह तो ठीक है मगर इन्होंने गेहूं के आटे में क्या-क्या डाला यह नहीं बताया तो मैं आगे वीडियो में बताऊंगी अभी आप यह देखिए प्रोसीजर इसके बाद हमें लगाना है जो पाल कट किया है जो अंदर जाएगा उसके लिए हमें छोटा ही लेना है ज्यादा बड़ा नहीं और इस तरीके का आलू का डो डाल के और उपर का एक्स्ट्रा आटा हटाते हुए इसको इस तरीके का राउंड सेफ में बेल लेंगे मैं चारो बेल भर के दिखा देती हूं मैंने बरतन लेने पड़ते हैं आटा मैंने कुछ ज्यादा लिया है क्योंकि साधी रोटी भी बना सकते इससे पराठा भी तो कोई दिक्कत नहीं और इसमें डाला मैंने अजवाईन बेशन दो चमच भर के लिया है मैंने और नमक स्वाधनुसार डाल देंगे इसमें और इसमें दोएल आटा लगाने के लिए कुछ इस तरीके से और इन सभी को हाथों की साहिता से अच्छे से मिक्स करते हुए लगा लेंगे नॉर्मली आटे का डो जैसे हम रोटी बेलने के लिए आटे का डो लगाते उसी तरह लगाने कोई इसमें एक्स्टरा चीज नहीं करनी कि एक लगके रेडी हो चुका है हमारा और इसमें हम 10-15 मिनट के लिए रेष्ट करने देंगे रिफाइंड ओयल लगा के इस तरीके से तो यह आटा भी हमारा रेडी हो चुका है तो इसके अंदर डालूंगी में छोटी सी रोटी बेलनी है हमें जैसे पूरी बेलते हैं उस तरीक करेगा तो एक छोटा सा ढखन लेना है और उसको रोटी को जो हमने अंदर भेला उसे प्रेस करके दभाना नहीं है नहीं तो खराब हो जाएगा वह चप्टाशा हो जाएगा वह फ्लावर नहीं बनेगा इस तरीके के ढखन की साइटा से हमने ले लिया है बीच में रखा थ और यह देखिए आप लोगों के सामने में करके दिखाती एक मिनट इस्टेंड जो है वो मेरा हिल गया था तो इस तरीके से हमें घुमा के यह देखिए ग्रीन ग्रीन बाहर की और आ चुका है आप लोग दे सकते हैं फ्लावर बन रहा है कितना बढ़िया बनने वाला है क्या इस नास्ते की मेदा से मिलने वाली चुटी और खाये गेहों का क्रिस्पी टेस्टी नास्ता जो की मज़ेदार होने वाला है तो यह देखिए विल्कुल यूनिक सा बन चुका है यह इस टाइम बच्चों को खास करके बहुती ज्यादा पसंद आता है और लैंच बोक्स में बच्चों के डालिए शोट ब्रेक के लिए तो बहुती ज्यादा टेस्टी वनेगा और यह देखिए उसके उपर से डालेंगे हम थोड़ा सा रिफाइंड हो लिया पानी ग्रीस कर देना उसके बाद काली तिल होती है तिल उसको डालना है राई नहीं काली वाली तिल जैसे सपेद तिल होती है वैसी काली तिल होती है उसे डालना है और उसके बाद इसके उपर अच्छे से चिपका देना है देखो कितना सुन्दर लग रहा है और यह कुछ मैंने वाइट कलर के भी बनाया है यह देखिए आप लोग हम आप चाहे तो घी में या रिफाइंड में य से यह देखिए कैतना बढ़िया कलर आया है आप जिसे भी खिलाओगे काभिले तारीफी करेगा अगर आप लोगों को मेरी यह वीडियो पसंद आए तो आप लोग चैनल को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूले और शेर करना तो बिल्कुल भी ना भूले ताक कि आप लोगों को मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे चैनल के साथ इंजोई कीजिए थैंक यू फोर वोच माई वीडियो